Good evening dear friends, today we are discuss about blood. आज का जो हमारा टॉपिक है वो है blood. blood यानी कि रुधिर। तो आज हम रुधिर के components के बारे में, उनके अलग अलग जो components हैं उनका क्या वर्क है, रुधिर हमारे बॉडी में कैसे बनता है और इसकी जो प्रोसेसिंग है इसके बारे में आज कंप्लीट डिटेल्ड स्टडी करी जाएगी। blood blood जो है ये एक फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू है, यानी एक तरल संयोजी ऊतक। blood को अगर आप देखें तो ये haemoglobin की प्रेजेंस के कारण इसका रंग जो होता है वो लाल होता है। और जो हमारा blood है इसमें इसकी अगर आप ph की बात करें तो ph जो होता है इसका सेवन पॉइंट फोर, स्लाइटली ये आपका एल्कलाइन है, यानी कि आपका क्षारीय प्रवृत्ति का होता है। blood जो है ये जो भी डाइजेस्टेड हमारा फूड है इसको पूरी बॉडी में आपका ट्रांसपोर्ट करने का और जो हमारे वेस्ट मटेरियल हैं उनको भी वापस हमारी बॉडी से ला करके अपने एक्सक्रीटरी ऑर्गन को देने का काम ये blood करता है। एक जो स्वस्थ व्यक्ति होता है तो स्वस्थ व्यक्ति का जो बॉडी वेट है, तो बॉडी वेट के अकॉर्डिंग अगर हम blood को देखें तो हमारे बॉडी वेट का लगभग सेवन टू एट परसेंट यानी सात से आठ परसेंट के आसपास जो बॉडी वेट का जो भाग है वो blood का होता है। एक वयस्क मनुष्य में इसकी मात्रा जो है वो लगभग चार से पाँच लीटर, टोटल बॉडी वेट का सेवन टू एट परसेंट जो है वो blood होता है। अब अगर blood के कंपोनेंट के बारे में बात करें तो blood आपका दो कंपोनेंट में डिवाइड होता है। फर्स्ट होता है आपका प्लाज्मा और सेकंड आपका होता है blood corpuscles. Plasma total blood का लगभग पचपन परसेंट जो पार्ट है वो आपका कहलाता है प्लाज्मा। प्लाज्मा जो होता है ये एक प्रकार से वाटर जैसा पार्ट होता है। अगर हम इसकी इसके कंपोजिशन की एनालिसिस करें तो इसमें जो प्लाज्मा है इसमें नाइन्टी टू नाइन्टी टू परसेंट आपका वाटर होता है, यानी मैक्सिमम अमाउंट में लगभग वाटर होता है। सेवन परसेंट के आसपास, सेवन परसेंट लगभग आपकी इसमें प्रोटीन होती है। इसमें आपका फाइब्रिनोजन प्रोटीन होती है, फाइब्रिनोजन प्रोटीन होती है जो कि ड्यूरिंग क्लॉटिंग आपका फाइब्रिन में कन्वर्ट हो जाती है। ninety to ninety two percent water, seven percent protein और वन परसेंट में आपका लगभग कुछ साल्ट और स्लाइटली अमाउंट में आपका जो होता है वो शुगर्स होती हैं। ये आपका टोटल प्लाज्मा का कंपोजिशन होता है। जो भी हम फूड इंटेक करते हैं आफ्टर डाइजेशन, जब वो डाइजेस्ट होकर के हमारे blood में मिक्स होता है तो वो सबसे पहले आपका जो प्लाज्मा है प्लाज्मा में ही डिज़ोल्व होता है। इसी प्लाज्मा के थ्रू वो हमारी बॉडी में सर्कुलेट करता है और हमारे जो ऑर्गन्स है उससे उस डाइजेस्टेड फूड को इंटेक कर लेते हैं। और जो वेस्ट मटेरियल्स है वो भी हमारे प्लाज्मा में ही डिज़ोल्व होता है और हमारी एक्सक्रीटरी ऑर्गन तक आ जाता है। दूसरी अगर हम बात करें, अगर हम आगे इसका देखें तो जो सेकंड पार्ट है वो है आपका blood कार्पसल्स। blood कार्पसल्स जो होता है ये पचपन परसेंट आपका प्लाज्मा होता है और पैंतालीस परसेंट जो पार्ट होता है वो आपका होता है blood कार्पसल्स यानी रुधिर कणिकाएं। प्लाज्मा जो है हमारा फूड को एक्सचेंज करता है, वेस्ट मटेरियल को ट्रांसपोर्ट करता है। जो हम गैस लेते हैं गैसेस, उसमें भी आपका गैसेस हालांकि चूंकि blood कार्पसल्स में जो RBC होती है उसके थ्रू जाता है। तो blood कार्पसल्स टोटल blood का पैंतालीस परसेंट होता है। अब पैंतालीस परसेंट में तीन चीज़ें होती हैं इसमें मेन। नंबर वन होती है erythrocytes, जिसको हम बोलते हैं आरबीसीज यानी लाल रुधिर कणिकाएं। नंबर टू होती है leucocytes यानी डब्ल्यूबीसीज श्वेत रुधिर कणिकाएं। और थ्री होती है आपकी, थर्ड पार्ट होता है Thrambocytes जिसको बोलते हैं platelets. अगर इनकी मात्रा के अकॉर्डिंग देखें तो जो आरबीसीज हैं, आरबीसीज का जो वॉल्यूम होता है लगभग पाँच मिलियन आरबीसीज पर एमएम क्यूब में उपस्थित रहती हैं। वन एम एम क्यूब में इसकी जो मात्रा होती है फाइव मिलियन होती है। वन एम एम क्यूब में जो आपकी डब्ल्यूबीसीज की मात्रा होती है सेवन थाउजेंड के आसपास होती है। और वन एम एम में अगर हम प्लेटलेट की बात करें तो लगभग वन एम एम में आपका वन एम एम क्यूब में तीन लाख प्लेटलेट्स प्रेजेंट होती हैं। तो अगर उसके अकॉर्डिंग देखें नंबर्स के अकॉर्डिंग तो नंबर वन पे आपका erythrocytes यानी आरबीसीज होती हैं, नंबर टू पर आपका Thrambocytes और नंबर थ्री पर आपका leucocytes यानी डब्ल्यूबीसी। सबसे ज़्यादा आपकी आरबीसी, सेकंड नंबर पर आपका platelets और थर्ड नंबर पे डब्ल्यूबीसीज। erythrocytes, erythrocytes यानी आरबीसीज। आरबीसीज की जो लाइफ साइकिल होती है वो होती है वन ट्वेंटी डेज। एक आरबीसी की जो लाइफ साइकिल होती है वन ट्वेंटी डेज होती है। आफ्टर वन ट्वेंटी डेज ये हमारे बोन मैरो में पहुंच जाती है और बोन मैरो में ही इसका पूरा डिग्रेडेशन हो जाता है। जो आरबीसीज होती है ये आपका नॉन न्यूक्लिएटेड होती है, इसमें न्यूक्लियस नहीं पाया जाता है। मैमल्स में केवल कैमल ऐसा एनिमल है जिसमें जिसकी जो आरबीसीज होती हैं उनमें न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है। बाकी ह्यूमन में जो आरबीसीज होती हैं उनमें आपका नॉन न्यूक्लिएटेड होती हैं। न्यूक्लियस ना होने की वजह से ये हाई अमाउंट में haemoglobin को अपनी जो सेल है उसके अंदर स्टोर कर लेती हैं, जो कि गैसियस एक्सचेंज में काफ़ी हेल्प करता है। एक आरबीसी की लाइफ साइकिल होती है वन ट्वेंटी डेज। इसमें मैक्सिमम अमाउंट में आपका होता है haemoglobin, जिसकी वजह से ये रेड कलर का blood हमें दिखाई देता है। haemoglobin के दो कंपोनेंट होते हैं, फर्स्ट होता है हीम और इसके अलावा होता है ग्लोबिन। हीम जो है ये आपका एक आयरन कंटेनिंग जो है सब्सटेंस है और ग्लोबिन जो है ये आपका प्रोटीन है। आरबीसी का जो निर्माण होता है वो हमारी बोन मैरो में होता है, मैक्सिमम अमाउंट में जो है आपका बोन मैरो में होता है। एक सौ बीस दिन के बाद ये बोन मैरो में पहुंच जाती है और इसके haemoglobin में से हीम और ग्लोबिन दोनों को अलग कर लिया जाता है। हीम जो होता है ये नेक्स्ट आरबीसी जब बनती है उसमें इसको यूज़ कर लिया जाता है और ग्लोबिन जो है ये आपका वेस्ट मटेरियल होता है, इसको आपका एक्सक्रीटरी मटेरियल के एक्सक्रीटरी प्रोसेस के थ्रू बाहर कर दिया जाता है बॉडी से। ये जो हीम है इसी हीम पर नई ग्लोबिन प्रोटीन का कवर चढ़ा करके और वापस blood में भेज दिया जाता है। तो ये आपका आरबीसी का पूरा एक एनालिसिस हो गई। अब इसमें जो haemoglobin होता है ये आपका जो हम रेस्पिरेशन के थ्रू गैस एक्सचेंज करते, गैस अपना इंटेक करते हैं, तो उसमें से ये ऑक्सीजन मॉलिक्यूल्स को बाइंड करके ले जाता है और अलग अलग टिश्यू तक उसको ट्रांसपोर्ट कर देता है। और उन टिश्यूज़ में जो आपका मेटाबॉलिक एक्टिविटी के थ्रू जो कार्बन डाइऑक्साइड बनी है उस कार्बन डाइऑक्साइड को कैरी कर लेता है और वापस आकर के हमारे जो रिस्पिरेटरी सिस्टम है उसको दे देता है, जिससे वो आपका एक्सक्रीट आउट हो जाता है। तो ये आपका ऑक्सीजन के जो मूवमेंट में बहुत ज़्यादा, यानी गैसियस एक्सचेंज में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। नेक्स्ट आ जाइए आपका leucocytes यानी डब्ल्यू बी सीज। डब्ल्यू बी सीज जो होती हैं ये हमारी एक प्रकार से डिफेंसिव सेल्स होती हैं, हमारे शरीर को अलग अलग प्रकार से जो है ये प्रोटेक्ट करने का कार्य करती हैं। इनको इनके साइटोप्लाज्म में ग्रेन्यूल्स के प्रेजेंस के आधार पर दो पार्ट में बांटा गया है। एक है आपका ग्रेन्युलोसाइट्स और दूसरी है आपकी ए ग्रेन्युलोसाइट्स। तो ग्रेन्युलोसाइट्स जो होती है, ग्रेन्युलोसाइट्स में जो आपका सेल्स होंगी, ये सेल्स होंगी, इनके अंदर कुछ न्यूक्लियस होगा, ये मान लो न्यूक्लियस है। अब इनका जो साइटोप्लाज्म है तो इस साइटोप्लाज्म में ग्रेन्यूल्स प्रेजेंट रहते हैं, डिफरेंट टाइप्स के ग्रेन्यूल्स। इस ग्रेन्यूल्स की वजह से ये आपका ग्रेन्युलोसाइट्स कहलाती है। और ये जो आपका एक ग्रेन्युलोसाइट्स होती हैं, इनका जो साइटोप्लाज्म होता है उनमें कोई ग्रेन्यूल्स नहीं होता है, यानी वो बिल्कुल ट्रांसपेरेंट टाइप का होता है। इस वजह से ये कहलाती हैं ए ग्रेन्युलोसाइट्स। अगर आप एक वर्ड याद रखें, नालम ईब, N L M E B, ये जो आपका डब्ल्यू बी सीज होती हैं इनका सबका अलग अलग परसेंटेज होता है जो हमारे blood में निर्धारित रहता है। अगर हम हेल्दी हैं, हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो हमारे अंदर ये जो डब्ल्यू बी सीज हैं तो इनका परसेंटेज बिल्कुल निश्चित होगा। नालम ईब, N for neutrophils, L for lymphocyte, monocyte, eosinophils and basophils. ये इसी पैटर्न में आगे बढ़ता है इनका परसेंटेज। सबसे ज़्यादा परसेंटेज जो होता है न्यूट्रोफिल्स का sixty to seventy percent. Second number पर lymphocyte twenty to twenty five percent, M for monocyte three to eight percent, E for eosinophils two to four percent and B for basophil zero point five to one percent. अगर हम हेल्दी हैं तो हमारी जो आपका परसेंटेज है डब्ल्यू बी सी का वो लगभग इसी के आसपास रहता है। आपने देखा होगा अगर कभी कभी हमें प्रॉब्लम हो जाती है, फीवर काफ़ी दिन से नहीं जा रहा है या कोई स्किन डिसीज़ हो गई है पर्टिकुलर जिसका ट्रीटमेंट नहीं हो पा रहा है, तो डॉक्टर हमसे blood टेस्ट कराने को कहता है। वो blood इसीलिए टेस्ट कराता है, वो बेसिकली इनका जो परसेंटेज है उसको चेक करता है। इससे ये पता चल जाता है कि क्या प्रॉब्लम है, क्योंकि हर जो आपका जो डब्ल्यू बी सी है वो अप, उसका अपना एक स्पेसिफिक वर्क है। अगर उस टाइप की कोई प्रॉब्लम आई होगी जो कि उससे रिलेटेड है तो इसका परसेंटेज इंक्रीज कर जाता है। इससे उसको ईजिली पता चल जाता है कि ये प्रॉब्लम हमारी बॉडी में हो गई है।
अब ग्रेन्युलोसाइट्स, अगर इनके स्ट्रक्चर के बारे में बात करें तो फर्स्ट है आपका न्यूट्रोफिल्स। न्यूट्रोफिल्स जो होती है ये सबसे ज़्यादा अमाउंट में होती है हमारे blood में, डब्ल्यूबीसीज में। और अगर इसका स्ट्रक्चर देखें तो इसमें आपका जो न्यूक्लियस होता है, आरबीसी में आरबीसीज में तो न्यूक्लियस होता नहीं है, डब्ल्यूबीसीज में जो न्यूक्लियस होता है तो ये अलग अलग में अलग अलग टाइप का रहता है। इसमें जो आपका न्यूक्लियस होता है वो लगभग फाइव लोब में डिवाइड रहता है। यही इसका आइडेंटिफिकेशन फीचर भी है, इसी के अकॉर्डिंग इसको पहचाना जाता है। तो न्यूट्रोफिल जो होती है इसका ये न्यूक्लियस जो है वो फाइव लोब्स में लगभग डिवाइड रहता है और साइटोप्लाज्म में इसके ग्रेन्यूल्स पाए जाते हैं क्योंकि ये ग्रेन्युलोसाइट्स हैं। ये फैगोसाइटोसिस फंक्शन करती है। फैगोसाइटोसिस ये बेसिकली जो अगर कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमारी बॉडी में हार्मफुल या पैथोजेनिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म हमारी बॉडी में आता है तो ये तुरंत उसको इंगल्फ कर लेती, खा लेती, फैगोसाइटिक इसकी एक्टिविटी होती है। और इस टाइप की अगर एक्टिविटी होती है हमारी बॉडी में तो इसका परसेंटेज जो है वो इंक्रीज कर जाता है। नेक्स्ट है आपका इओसिनोफिल्स। इओसिनोफिल्स जो है ये आपका अगर इसका स्ट्रक्चर देखें तो इसमें आपका लगभग थ्री लोब में डिवाइड रहता है इसका न्यूक्लियस और बाकी आपका ग्रेन्यूल्स होते हैं। इओसिनोफिल्स जो होती है ये एलर्जी जो रिएक्शंस होते हैं एलर्जिक, तो ये एलर्जिक रिएक्शन को एक प्रकार से कंट्रोल करती है। अगर हमारी बॉडी में किसी प्रकार की एलर्जी हो गई है तो इओसिनोफिल्स का परसेंटेज जो है वो राइज कर जाएगा। नेक्स्ट है आपका बेसोफिल्स। बेसोफिल्स जो है इसका जो न्यूक्लियस है वो लगभग गॉगल शेप, ये आपस में कुछ हद तक मिलते जुलते हैं, इसका कुछ हद तक गॉगल शेप का रहता है और ये भी आपका कुछ हद तक इस टाइप के एलर्जी के रिएक्शंस हैं उनको ये कंट्रोल करती है। अगर इस टाइप का कोई एक्टिविटी होती है तो इसकी मात्रा भी बढ़ जाती है। अब आते हैं ए ग्रेन्युलोसाइट्स। ए ग्रेन्युलोसाइट जो है इसमें आपकी फर्स्ट है लिम्फोसाइट्स, सेकंड है मोनोसाइट्स। तो लिम्फोसाइट्स का अगर आप स्ट्रक्चर देखें तो लिम्फोसाइट्स में आपका मैक्सिमम अमाउंट में न्यूक्लियस जो होता है वो सेल में फैला हुआ रहता है। इसका जो न्यूक्लियस होता है काफ़ी बड़ा होता है। और मोनोसाइट्स में अगर आप देखें तो मोनोसाइट्स में जो न्यूक्लियस होता है वो थोड़ा सा हल्का सा एक दबा हुआ और बाकी आपका सर्कुलर रहता है। ये इसका न्यूक्लियस होता है। अब जो लिम्फोसाइट्स है ये डब्ल्यू बी सी में आपका सबसे स्मॉलेस्ट सेल है और जो मोनोसाइट है ये सबसे लार्जेस्ट सेल है। डब्ल्यू बी सी में सबसे स्मॉलेस्ट है मोनोसाइट लिम्फोसाइट्स और सबसे लार्जेस्ट है आपका मोनोसाइट्स। डब्ल्यू बी सी की जो अगर लाइफ साइकिल की बात करें तो इनकी जो आपकी लाइफ होती है लगभग टेन टू ट्वेल्व डेज की रहती है। दस बारह दिन के अंदर हर जो डब्ल्यू बी सी है वो डिस्ट्रॉय हो जाती है और नई डब्ल्यू बी सी का निर्माण होता है। थर्ड है आपका Thrambocytes. Thrambocytes यानी कि आपका प्लेटलेट। प्लेटलेट जो होती है इनकी मात्रा है three lakhs per M M cube. ये आपका अलग अलग शेप में ओवल, सर्कुलर या क्रिस्टल शेप में ये Thrambocytes हमारी बॉडी में प्रेजेंट रहती हैं। और ये बेसिक जो इनका वर्क है वो आपका जो blood होता है हमारा वो क्लॉट, जो क्लॉट करने का काम है वो ये Thrambocytes करती हैं। इनमें फाइब्रिनोजन, इनमें प्रोटीन पाई जाती है फाइब्रिनोजन, जो कि आपका फाइब्रिन वाली में कन नॉन डिजॉल्व फाइब्रिन प्रोटीन में कन्वर्ट हो जाती है, जिससे हमारा जो आपका blood है वो ईजिली क्लॉट कर जाता है। इनकी अगर लाइफ की बात करें तो लगभग इनकी जो लाइफ साइकिल होती है वो लगभग वन वीक की होती है, यानी लगभग आपका सिक्स टू सेवन डेज इनकी टोटल लाइफ होती है। तो ये था हमारा पूरा blood का detail. Thank you for watching this video and please subscribe it.